Hello my dear students, how are you all? बच्चे लोग, आज हम लोग animal kingdom चैप्टर के अंदर Phylum Chordata के आगे का पोर्शन कंटिन्यू करने वाले हैं। हम लोगों ने लास्ट क्लास के अंदर ऑलरेडी एग्नाथा, साइक्लोस्टोमेटा और हम लोगों ने यूरोकॉर्डेट, सेफेलोकॉर्डेट भी कंप्लीट कर लिया। बेसिकली जब भी हम लोग बात करते हैं Phylum Chordata की, ठीक है, तो हमने डिवीजन उसका ऑलरेडी देखा हुआ है। डिवीजन के अंदर उसके अंदर क्या हो जाता है, हमारे पास में दो पोर्शन सेग्रीगेट या सेपरेट आउट हो जाते हैं। एक वो एनिमल्स जिनके पास क्रेनियम या ब्रेन बॉक्स नहीं है, एक वो एनिमल्स जिनके पास में क्रेनियम ब्रेन बॉक्स है और वर्टिब्रल कॉलम भी है, ठीक है। चाहे वो वर्टिब्रल कॉलम कार्टिलेज की बनी हो या बोन की बनी हो, पर वर्टिब्रल कॉलम का एग्जिस्टेंस है, ठीक है, तो हम उनको वर्टिब्रेटा बोल देंगे। ए क्रेनिएटा को हम लोग जनरली प्रोटोकॉर्डेट भी बोलते हैं और प्रोटोकॉर्डेट के अंदर हम लोगों ने यूरोकॉर्डेट और सेफेलोकॉर्डेट प्रॉपरली पढ़ लिए हैं और उनका डिफरेंस भी देख लिया था। उसके अलावा हम लोगों ने जब पढ़ना स्टार्ट किया आ, हमारे एग्नाथा और ग्नाथोस्टोमेट डिवीजन ऑफ वर्टिब्रेटा, ठीक है ना, मतलब कि जो हमारे पास में एक क्रेनिएटा था और क्रेनिएटा था, ये क्रेनिएटा के अंदर सब डिवीजन आ गया हमारे पास में, ठीक है। एक हो जाएगा एग्नाथा और एक हो जाएगा ग्नाथोस्टोमेटा। एग्नाथा भी हम लोगों ने कवर कर लिया, जिसके अंदर हमारे एग्जाम्पल में हमने देखे थे लैम्प्रे एंड हैगफिश, जो कि हम लोग साइक्लोस्टोमेट्स बोलते हैं जिनको, ठीक है। अब आज हम लोग पढ़ना स्टार्ट कर रहे हैं फाइनली ग्नाथोस्टोमेटा। ग्नाथोस्टोमेटा डिवीजन के अंदर दो सुपर क्लासेस बिलोंग करती हैं। एक होती है हमारे पास में Pisces, जिसको हम लोग फिशेस भी बोलते हैं, और एक होती है हमारे पास में टेट्रापोडा, चार पैर वाले, जिनको हम लोग बोलते हैं amphibians, reptiles, Aves and mammals, ठीक। तो इतनी सारी चीजें हमारी पढ़ने की बाकी हैं, fishes, amphibians, reptiles, Aves and mammals. आज हम लोग फिशेस पूरा कंप्लीट करेंगे और including the differences between the different types of fishes, ठीक है, एंड देयर एग्जाम्पल्स रिस्पेक्टिवली, और कुछ फैक्ट की बातें जो कि इंपॉर्टेंट हैं एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी और पढ़ने में मजा भी आएगा, ठीक है। तो चलो जल्दी से देखते हैं। ग्नाथोस्टोमेटा का मतलब सबको पता है, जॉ बियरर। उसमें पहली सुपर क्लास पढ़ा रही हूँ जिसका नाम है Pisces, जिसको हम लोग जनरली फिशेस भी बोलते हैं, और ये एक एस्ट्रोलॉजिकल साइन भी है, ठीक है, Pisces. चलो अब इसमें देखते हैं क्लासेस कितनी पढ़ेंगे हम लोग। तब जनरली हम लोग एनसीईआरटी के अंदर देखते हैं cartilagenous fishes and bony fishes, and then nobody talks about one class which is called as Placodermi. The reason behind that कि प्लैकोडर्मी क्लास के जो मेंबर्स हैं वो एक्सटिंक्ट हो चुके हैं, ठीक है, they are no more into existence, उनके बारे में बात करने का कोई लॉजिक नहीं बैठता इसीलिए, ठीक। तो ये एक एक्सटिंक्ट क्लास है जिसको हम लोग बोलते हैं प्लैकोडर्मी। इसके अंदर आर्मर्ड फिशेस आती थी। आर्मर्ड फिशेस ऐसे फिशेस थी जो कि मतलब मान लो थोड़ी ज्यादा ही बड़े से साइज का उनका क्रेनियम था, ठीक है, और बॉडी भी आर्मर्ड थी, जैसे कि हथियार रहित वाली, हथियार सहित वाली टाइप की। अब हथियार तो कैसे हो सकते हैं, नहीं हो सकते, लेकिन इनकी बॉडी जो थी काफी ज्यादा मतलब कांटेदार, स्पाइनी और प्रोटेक्टेड, वेल प्रोटेक्टेड।
Over protected we can say in fact, ठीक है। तब क्या होता है, ऐसे जनरलाइज समझ में आना चाहिए कि अत्यधिक भी किसी ऑर्गेनिज्म को अगर बहुत ज़्यादा फैसिलिटेटेड बॉडी मिल गई, बहुत ही बढ़िया, एकदम आर्मर्ड, एकदम प्रोटेक्टेड, तो भी वो बच नहीं पाता कई बार, क्योंकि क्या होता है उसको फिर काम नहीं करने की आदत पड़ जाती है समवेयर, उससे ऑर्गेनिजम्स डर के भागते हैं, वो ज़्यादा अटैकिंग नेचर का नहीं हो पाता कई बार, तो वो ऑर्गेनिजम्स को पकड़ नहीं पाता खाने के लिए। इस हिसाब से ये कहीं ना कहीं डिप्रिवेशन ऑफ फूड या डिप्रिवेशन ऑफ शेल्टर या inability to, we can say you know, inability to prove themselves in the atmosphere surrounding themselves, that is inability to adapt, ये सब शो करने के कारण से ये थोड़ा टाइम तो जिए पर फिर अभी एक्सटिंक्ट हो गए फाइनली, ठीक है। तो हम इसीलिए प्लेकोडर्मी क्लास के बारे में बात करते ही नहीं, हम बात करते हैं डायरेक्टली कॉन्ड्रिक्थीज और ऑस्टिक्थीज की, जहां पर कॉन्ड्रो वर्ड का मतलब होता है कार्टिलेज और ऑस्टियो वर्ड का मतलब होता है बोन। तो इन फिशेस को हम लोग बोलेंगे cartilaginous fishes and bony fishes, जिसके अंदर एग्जाम्पल्स हम लोग सारे के सारे डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। तो अभी देखो कार्टिलेजिनस एंड बोनी फिशेस के रिस्पेक्ट में मैं बात कर रही हूँ। <clears throat> ओके, कार्टिलेजिनस फिशेस जो है हमारे सामने ये वाली दिख रही है शार्क एंड बोनी फिश के अंदर हमने एक रैंडम एग्जांपल लिया है क्योंकि बोनी फिशेस बहुत सारी होती हैं, कार्टिलेजिनस फिशेस कंपैरेटिवली कम होती हैं। आप लोगों को ये बता दूं कि बोनी फिशेस 70% से ज़्यादा फिशेस बोनी होती हैं नेचर में, और करीबन 30% ही हमारे पास में कार्टिलेजिनस फिशेस बाकी हैं, ठीक है। कार्टिलेजिनस फिशेस के अंदर हम लोग देख रहे हैं यहाँ पर शार्क का एग्जाम्पल, ठीक है, और बोनी फिशेस में रैंडम कोई भी एग्जाम्पल मान लो रोहू, ठीक है, कैटला, मागुर, ऐसे, ठीक है। तो ये फिशेस के डिफरेंसेस भी देखने समझने जरूरी हैं और फिशेस के कॉमन कैरेक्टरिस्टिक्स भी समझने हमको जरूरी हैं। तो हम लोग ऐसे करेंगे, नॉट गोइंग जनरलाइज्ड मैकेनिज्म क्या होता है हमारा, हैबिटेट, बॉडी फॉर्म वगैरह वगैरह वगैरह, ऐसे करके पढ़ना चालू करते हैं हमेशा। इस बार हम लोग डायरेक्टली क्या करेंगे, main main points cartilaginous fishes के, main main point bony fishes के डिस्कस कर लेते हैं, और उसके बाद हम इनके कंपैरेटिव डिफरेंसेस जो हमारे सामने आएंगे उनको एक टेबुलर फॉर्म में डिस्कस करेंगे, ठीक है। That will be the best form of studying this particular thing. Are you all really able to see a shark moving on here? ठीक है, so this is a shark which we are going to actually, uh, you know go through some of the points from this particular organism. और इसके बारे में हम लोग क्या पॉइंट समझते हैं हम देखेंगे यहाँ पर। पहली बात तो कि कार्टिलेजिनस फिशेस में शार्क जो रहती है उसका एक कैरेक्टरिस्टिक होगा कि इनकी बॉडी के ऊपर जो स्केल्स प्रेजेंट होंगे, ठीक है, सारी फिशेस में स्केल्स प्रेजेंट होते हैं, चाहे वो कार्टिलेजिनस फिश हो चाहे वो बोनी फिश हो।
मतलब कि स्केल्स की प्रेजेंस एक कॉमन कैरेक्टर है फिशेस का, लेकिन स्केल्स अलग अलग टाइप के हो सकते हैं। तब कार्टिलेजिनस फिशेस के पास में जो स्केल्स प्रेजेंट होते हैं उन स्केल्स का नाम होता है प्लेकॉइड स्केल्स। और ये प्लेकॉइड स्केल्स माइन्यूट स्केल्स होते हैं, मतलब कि साइज में बहुत छोटे, ठीक है। और इन्हीं प्लेकॉइड स्केल्स के लिए एक और बात करते हैं हम लोग, बोलते हैं इनको टूथ लाइक स्केल्स। क्या बोलते हैं? दांत की तरह, टूथ लाइक। ये क्यों बोलते होंगे? क्योंकि इन स्केल्स का जो कॉम्पोजिशन है ना वो हमारे दांत के डेंटाइन की तरह है, ठीक है। तो हमारे दांतों के अंदर जब हम लोग कंपोनेंट्स की बात करते हैं, हम लोग बोलते हैं ना इनेमल, डेंटाइन, ठीक है, पल्प कैविटी, उसमें डेंटाइन का जो कॉम्पोजीशन होता है कैल्शियम कार्बोनेट वगैरह, कैल्शियम फॉस्फेट वगैरह, वैसा कॉम्पोजिशन इनके माइन्यूट प्लेकॉइड स्केल्स का होता है, इसीलिए इनको टूथ लाइक स्केल्स भी बोला जाता है। इन्हीं को ओडोंटॉइड स्केल्स भी बोल दे तो कोई गलत बात नहीं होगी, क्योंकि यहाँ पर डेंटाइन जैसे शब्द की बात यहाँ पर हमारे सामने आ रही है, ठीक है। तो tooth like scales are present, complete body इनकी स्केल्स से कवर्ड है और वो स्केल्स का नाम है प्लेकॉइड स्केल्स, ठीक है। इन स्केल्स के रिस्पेक्ट में एक बात और बोलते हैं कि ये स्केल्स होते हैं backwardly projecting scales. Backwardly projecting scales का क्या मतलब होता है, तो इसलिए मैं आप लोगों को एक फोटोग्राफ के थ्रू ही दिखाऊंगी। यहाँ देखो, ये स्केल्स को हमने थोड़ा इलेबोरेट करके जूम करके देखा, तब हम क्या देख सकते हैं कि जो ये स्केल्स हैं ये कुछ इस प्रकार से बैकवर्डली प्रोजेक्टिंग है, मतलब कि बेसिकली स्केल का जो पिछला भाग है वो बाहर की तरफ कुछ ऐसा निकला हुआ है, धारी टाइप, कॉर्नर धारी टाइप है, ठीक है, शार्प है थोड़ा सा, ठीक है। तो इसलिए हम लोग बोलते हैं बैकवर्डली प्रोजेक्टिंग प्लेकॉइड स्केल्स। तो पहला पॉइंट सब लोग को समझ आ गया होगा कि बैकवर्डली प्रोजेक्टिंग, ठीक है, backwardly projecting placoid scales, minute placoid scales are present completely covering the body of the uh, cartilaginous fishes, example shark, ठीक है। सेकेंड बात, इनके पास में जॉज होते हैं, डेफिनेटली ये ग्नैथोस्टोमेटा के अंदर आ रहे हैं तो जॉ तो होगा ही, ठीक है। इनके पास में पेयर्ड अपेंडेजेस भी होते हैं, मतलब कि पेयर्ड फिन्स की बात हो रही है, ठीक है। तो फिन्स कैसे हैं इनके पास में, they will have paired fins, ठीक है, paired pectoral fin, paired pelvic fin, ठीक है, इस प्रकार से इनके पास में पेयर्ड फिन प्रेजेंट होते हैं। स्विम ब्लैडर इनके पास में नहीं होता। अब अगर मैं आप लोगों को इमेजिनेशन करवाने की कोशिश करूं तो I will take the example of, मैं आप लोगों को इमेजिन कराती हूं एक्वेरियम से, ठीक है। तो सभी बच्चों ने एक्वेरियम तो जरूर देखा ही होगा जिसके अंदर फिशेस को रखते हैं, ठीक है। कभी किसी बच्चे ने एक्वेरियम के अंदर थोड़ी देर तक रुकी हुई मछली देखी?
ठीक है, जो थोड़ी देर तक रुक गई हो, है ना, वो रुक सकती है इसलिए रुक गई, ठीक है। कभी भी आपने शार्क को रुके हुए देखा? नहीं, शार्क कंटिन्यूअसली तैरती ही रहेगी पानी में, वो सोती भी है तो तैरती रहती है, ठीक है। Strange but true that yes shark is not able to you know, हम बोलेंगे थोड़े भी समय तक रुक नहीं सकती है वो पानी में, उसको कंटिन्यूअसली स्विम करना पड़ता है क्योंकि उसके पास में कोई बायोएंसी वाला फोर्स नहीं है जैसे कि बोनी फिशेस के पास में होता है। एक्वेरियम की सारी मछलियां बोनी फिशेस होती हैं, ठीक है। तो हम ये समझ पाए हैं पॉइंट यहाँ पर कि शार्क को कंटिन्यूअसली तैरते रहना पड़ता होगा क्योंकि उसके पास में एक अपैरेटस नहीं प्रेजेंट है बॉडी के अंदर, जिसको हम लोग बोल रहे हैं स्विम ब्लैडर, इसी को हम लोग बोलते हैं एयर ब्लैडर, ठीक है। तो ये एयर ब्लैडर की एब्सेंस के कारण से, एयर ब्लैडर की एब्सेंस के कारण से कंटिन्यूअसली cartilagenous fishes को तैरते रहना पड़ता है and they are not able to stop, ठीक है। तो ये वाला पॉइंट क्लियर। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग माउथ इज वेंट्रल, इस बात का क्या मतलब है? ये बॉडी का डोर्सल साइड है, ठीक है, और ये बॉडी का वेंट्रल साइड है, ठीक है। अब बोल रहे हैं माउथ इज वेंट्रल, इसका क्या मतलब है? इसका मतलब डोर्सल साइड पे तो माउथ नहीं है, माउथ नीचे की तरफ है, वेंट्रल दिख रहा है सबको ये, ठीक है। तो ये वेंट्रल माउथ है, इधर भी देखो डायग्राम में, तो यहाँ देखते हैं ये डोर्सल है साइड बॉडी की और ये हो गई वेंट्रल, ठीक है। तो हम क्या देख सकते हैं कि माउथ जो है वो कॉर्नर पे तो नहीं है बल्कि वेंट्रल नीचे की तरफ है इनका माउथ, ठीक है। तो mouth is ventral is a characteristics of the cartilaginous fishes, ठीक है। विद रोज ऑफ टीथ, इनके पास में दांत भी होते हैं लेकिन वो किसी काम के नहीं होते हैं, वो चबाने के दांत नहीं है, ठीक है। वो सिर्फ फिशेस को, जो छोटी मछलियों को खाने वाले हैं, उनको सिर्फ ग्रैब कर सकते हैं, वो चबा नहीं सकते क्योंकि इनके पास में बहुत स्ट्रॉन्ग डेंटिशन नहीं होता, ठीक है। इनके पास डेंटिशन अच्छी क्वालिटी का नहीं है। तो mouth is ventral with rows of teeth, ये टीथ चबाने के नहीं है, they are just going to play a role in uh, you know holding the food for a temporary time being. The reason behind that, that these fishes, the shark and the cartilaginous fishes, have very strong jaws. इनके जॉ अपैरेटस ही इतना स्ट्रांग होता है कि मतलब अगर कोई मछली गलती से बीच में आ गई तो खट हो जाने वाली है, टूट जाने वाली है, ठीक है, क्योंकि जॉज ही इतने स्ट्रांग है तो दांतों की रिक्वायरमेंट नहीं है। आई बात समझ में? तो ये फोर्थ पॉइंट क्लियर है। फिफ्थ पॉइंट देखते हैं, they have heterocercal type of caudal fin. और ये heterocercal type of caudal fin क्या होता है ये मैं दिखाती हूँ आप लोग को। So just have a look on the heterocercal type of caudal fin now, कैसा दिखता है ये, तो देखो कॉडल फिन का मतलब होता है टेल फिन, मतलब कि इस पूरे फिन को मैं कॉडल फिन बोल सकती हूँ, ठीक है। ये फिन को मैं क्या बोल सकती हूँ, कॉडल फिन। अब मैं अगर आपसे ये पूछूं कि हेटेरोसर्कल का मतलब क्या है, इसका मतलब ये है कि जो लोब्स है ना वो डिफरेंट है साइज वाइज, मतलब कि जो ये अपर साइड पर लोब है ये थोड़ा सा बड़ा है और लोअर साइड पर जो लोब है ये छोटा है, ये दोनों इक्वल साइज के नहीं है, ये कुछ इस प्रकार के नहीं है, ठीक है, they not like this, they are actually upper lobe is going to be comparatively larger in size while the lower lobe is comparatively smaller in size. ठीक है, this is called as heterocercal. So I hope that this point is very clear to everybody over here that what is the heterocercal caudal fin. ठीक, तो cartilagenous fishes के कुछ एक पॉइंट हमने समझे अभी। पहली बात हमने समझी कि इनकी पूरी बॉडी के ऊपर माइन्यूट प्लेकॉइड स्केल्स होते हैं। दूसरी बात हमने समझी इनके पास बहुत स्ट्रॉन्ग जॉज होते हैं। जॉज में टूथ का सप्लाई भी होता है, पर जॉज काफी स्ट्रॉन्ग है इसलिए टूथ जो है उनका रोल इतना प्रोमिनेंट नहीं है। इनके पास में स्विम ब्लैडर नहीं होने के कारण से they need to continuously swim. ठीक है, नेक्स्ट हमने पॉइंट देखा कि इनके पास जो फिन होता है उसमें लोब्स का साइज इक्वल नहीं है, it is unequal. One lobe is comparatively larger when one lobe is comparatively smaller. We will say this kind of lobe of the caudal fin or this kind of lobes presence in the caudal fin make the caudal fin a heterocercal type of caudal fin. ठीक है, नेक्स्ट आती है बात यहाँ पर हमारे सामने point, this is called as electroreceptive system is present uh, well prominent in them. What is electroreceptive system? ठीक है, now if I say, मैं अगर ऐसा बोलती हूँ कि शार्क पानी में स्विम कर रही है and shark is going to eat lot of fishes, ठीक है, अगर मैंने ये कहा कि पानी में मछलियां बहुत सारी ऑलरेडी तैर रही हैं छोटी छोटी सी और शार्क उनको ग्रैब करने के लिए जा रही है, तो शार्क के पास कुछ तो सेंस होना चाहिए कि वो जज कर पाए कि ज्यादा मछलियां कहाँ हैं ताकि एक बार में उनको खा लें। ठीक है, लेकिन ये जज करने के लिए कुछ ना कुछ तो सेंसिटिव सिस्टम उनको रिक्वायर्ड होगा डेफिनेटली, और उनके पास में होता है इलेक्ट्रोरिसेप्टिव सिस्टम, जिसमें कि जो छोटी मछलियां हैं ना वो स्पिनिंग करती हैं कई बार, ऐसे गोल गोल घूम रही होती हैं। ठीक है, जब भी वो घूम रही होती है तो वाटर में करंट डेवलप हो रहा होता है, ठीक है, वो करंट को सेंस कर पाती हैं ये कहाँ से, इलेक्ट्रोरिसेप्टिव सिस्टम के थ्रू। ठीक है, तो these fishes are actually able to sense it. How? So हम इसका फोटोग्राफ देखते हैं यहाँ पर, आप लोगों को बहुत क्लियर हो जाएगा। ये एक छोटी मछली हमें नजर आ रही है, ठीक है, are you all able to see this, the छोटी मछली over here. Okay, just let me change the colour once. Here it is. ये अपने आसपास में एक इलेक्ट्रिकल फील्ड जनरेट कर रही है because of the water current, जो है वो वाटर करंट के अंदर कंटिन्यूअसली स्विम करने से there is some kind of change developing over there, there is some kind of electric field developing over there which is sensed by this ampulla of Lorenzini, which is also called as a electroreceptive system. इसी को बोलते हैं हम लोग इलेक्ट्रोरिसेप्टर्स। ठीक है, ये सेंस करके और इसके पास जाके ये उनको आराम से खा लेगी। ठीक है, आ गया समझ में? तो बहुत सिंपल था, टफ नहीं है ये। They have a well developed electroreceptive system.
ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं हम लोग गिल्स की बात करें तो जब भी हम लोग इनके गिल्स की बात करें तो आप सभी लोगों को इस वाले फोटोग्राफ में गिल्स नजर आ रहे हैं। ठीक है, जब हम लोग को गिल्स बाहर से नजर आ रहे हैं, हम लोगों को ऐसा कोई फ्लैप या कवर नजर नहीं आ रहा, ठीक है, तब हम लोग बोलेंगे कि गिल्स जो हैं वो कवर्ड नहीं है ओपरक्यूलम के द्वारा, मतलब कि गिल्स जो हैं वो बाहर की तरफ एक्सपोज्ड गिल्स हैं, उनके पास एक प्रॉपर गिल कवर नहीं है। गिल कवर किसके पास में होता है? वो होता है बोनी फिशेस के पास में। ठीक है, तो गिल कवर को बोलते हैं ओपरक्यूलम और ये इनके पास में नहीं है। ठीक है, तो हम बोल सकते हैं cartilagenous फिशेस आर लैकिंग, ठीक है, और they are devoid of what? Operculum. So this is one point. पांच से सात पेयर ऑफ गिल्स, कोई फिक्स नंबर नहीं है, it is in a range कि पांच पेयर भी हो सकता है किसी cartilagenous फिशेस में, किसी में छह पेयर हो सकता है, किसी में सात पेयर हो सकता है, ठीक है, लेकिन अलग अलग हो सकता है, एक फिक्स नंबर ऑफ गिल्स इनके पास में प्रेजेंट नहीं होते। ठीक, ये वाला भी पॉइंट क्लियर हो गया। नेक्स्ट आता है इन पर्टिकुलर मेंबर्स के अंदर, cartilagenous फिशेस के अंदर जो रिप्रोडक्शन में हम लोग बात करते हैं तब male and female are different, that means they they are unisexual. ठीक है, दोनों ही सेक्सेस सेम बॉडी के अंदर प्रेजेंट इनके अंदर भी नहीं होते और इसीलिए हम बोल देंगे यूनिसेक्सुअल ऑर्गेनिजम्स हैं। ओके, अब यूनिसेक्सुअल ऑर्गेनिजम्स हैं तो क्या ये अपने गैमीट पानी में रिलीज कर देते हैं? तब ऐसा नहीं है। ठीक है, तो हम बोलेंगे जो शार्क्स हो जाती हैं उनके पास में proper organ for delivery of gametes is present. ठीक है, तो कॉपुलेटरी ऑर्गन की प्रेजेंस इनके पास में होती है मेल मेंबर्स के पास में, तो इसीलिए हम लोग एक फोटोग्राफ देखते हैं यहाँ पर, this is a male shark. ठीक है, शार्क हमेशा बहुत ही बड़ी हो जरूरी नहीं है, शार्क के डिफरेंट डिफरेंट हम बोलेंगे different different genuses and species होते हैं और शार्क वेरिएबल भी हो सकती हैं साइज वाइज। ये मेल शार्क है, ये एक फीमेल शार्क है। ठीक है, now are you literally able to see that this particular shark is bearing some kind of different kind of organs on the fin, ठीक है, which is called as pelvic fin. तो ये जो दिख रहे हैं हम लोग को organs, these are called as pelvic claspers. इनको क्या बोलते हैं हम लोग? पेल्विक क्लास्पर्स। ठीक है, and pelvic claspers are going to be the copulatory organ in male fishes. Copulatory organ हो जाएगा ये, ठीक है, इन मेल फिशेस। तो इसका ये मतलब है कि गैमीट्स जो हैं, male gametes, gametes are delivered inside the body of female, ठीक है, inside the body of female, body of female fish, ठीक है, that is shark, of course shark की बात हो रही है, ठीक है, थ्रू पेल्विक क्लैस्पर्स। किससे कर रहे हैं ये? पेल्विक क्लैस्पर्स से। तो क्या मैं ये बोल सकती हूँ कि फर्टिलाइजेशन इंटरनल है? सिंपल सी बात है, अगर बॉडी के अंदर जा रहे गैमेट तो फर्टिलाइज कहाँ हो रहे होंगे? बॉडी के अंदर। तो हम लोग बोल देंगे फर्टिलाइजेशन हो जाएगा इंटरनल फर्टिलाइजेशन, ठीक है। तो इनके अंदर मेंबर्स में fertilization is of internal type, that is it, ठीक। ये देखो, ये वाला पॉइंट ध्यान से देखना सभी लोग। Eighth, the male members of Chondrichthyes have specialized paired copulatory organs, paired है ना, वन पेयर दिखाया मैंने, ऑफ और reproductive organs at the inner edge of the pelvic fins, जैसे कि दिखाया प्रॉपरली डायग्राम इसलिए मैं लिया ताकि आप लोगों को ये समझ में आ जाए कि किधर है वो, इनर, इनर साइड पे, ये आउटर एज है सपोज मानो, ठीक है, इधर तो नहीं है ना, ये इनर एज पे प्रेजेंट है, ठीक है। तो pelvic claspers are present on the inner edge of the pelvic fin in the male shark only, not in the female shark, ठीक है। And this is called as the pelvic clasper, इसको हम लोग बोलते हैं पेल्विक क्लैस्पर, ठीक है। चलो ये समझ आया। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं कि क्या ये एग लेइंग ऑर्गेनिजम्स हैं कि ये डायरेक्टली यंग वंस को राइज देते हैं। तब मैं यहाँ पर क्लियर कर दूं कि एनसीईआरटी के अंदर विविपेरस लिखा हुआ है, लेकिन शार्क ओविपेरस भी हो सकती है, शार्क ओवो विविपेरस भी हो सकती है और शार्क विविपेरस भी हो सकती है। लेकिन क्योंकि अधिकतर वेरिएंट्स शार्क के विविपेरस टाइप के होते हैं, इसीलिए एनसीईआरटी ने उसमें लिख दिया है शार्क में या cartilagenous fishes के अंदर दे आर विविपेरस टाइप, वो यंग वन को डायरेक्टली बर्थ देते हैं, परंतु ऐसा नहीं होता है। इसलिए देख लो, मैंने आप लोगों के लिए प्रॉपर एक फोटोग्राफ लिया हुआ ताकि आप समझ पाओ। इधर मैंने तीन different types of mode of reproduction egg laying types बताए हैं शार्क के अंदर, ठीक है। तो ध्यान दो, एक ओवीपैरिटी, एग लेइंग, ठीक है। तब अगर शार्क एग ले करती है ना, तो उसमें हम लोग जब बात करते हैं स्कोलियोडॉन या डॉग फिश की, ठीक है, स्कोलियोडॉन शार्क है ये, इसी को हम लोग डॉग फिश भी बोलते हैं, ठीक है। तब जब ये एग ले करती है तब ये अपने एग्स को इस पर्टिकुलर टाइप के पाउच के अंदर रिलीज करके और पानी में छोड़ देती है। समझ में आ रही है बात? ऐसे एक पर्स टाइप बना दिया बिल्कुल प्रॉपर। इसको बोलते हैं मरमेड्स पर्स। क्या बोलते हैं? मरमेड्स पर्स, ठीक है। तो ऐसे मरमेड्स पर्स के अंदर जो है एग ले कर देते हैं वो और उसको बाहर रिलीज कर देते हैं और फिर यंग वन हैच हो जाता है बाहर, ठीक है। तो शार्क ओविपेरस भी हो सकती है ना, फिर शार्क ओवो विविपेरस भी हो सकती है। इसका क्या तात्पर्य, क्या मीनिंग कि वो एग जो है वो अपनी बॉडी के अंदर रख लेती है, कब तक? जब तक उसे यंग वन बाहर ना आ जाए, ठीक है। तो मतलब उन्होंने क्या किया, एग, एग बनाया, एग को बना के उसको रखा फैलोपियन ट्यूब में, केप्ट इन ओविडक्ट, ठीक है। कब तक? अनटिल यंग वन हैचेस, until young one hatches, और यंग वन हैच हो जाए तब वो यंग वन को बाहर रिलीज कर देते हैं। ऐसे केस में हम बोल देंगे कुछ एक शार्क ओवोविविपेरस भी हो सकती है, मतलब कि आधी ओविपेरस आधी विविपेरस, दोनों बातें हो गई। और कुछ एक शार्क ऐसी होती हैं जो कि डायरेक्टली यंग वन को राइज देती हैं और उनको हम लोग बोल देंगे विविपेरस। केस क्लियर है सबको? तो रिप्रोडक्शन के केस में बात करें तो shark can be either ovo oviparous that is egg laying, mermaid purse वाला एग्जाम्पल, या तो वो हो सकती हैं ओवो विविपेरस या तो वो हो सकती हैं viviparous. The three things are possible, ठीक है, इसीलिए सारी ही चीजें पॉसिबल हैं। लेकिन डेवलपमेंट के अंदर कोई भी लार्वल स्टेज का फॉर्मेशन नहीं देखने को मिल रहा, इसीलिए हम लोग बोल देंगे डेवलपमेंट कैसा होता है, डायरेक्ट। तो हमारे पास ये पॉइंट जरूर आ सकता है कि कार्टिलेजिनस फिशेस के अंदर फर्टिलाइजेशन कैसा है, इट इज इंटरनल क्योंकि कॉपुलेटरी ऑर्गन है, और डेवलपमेंट कैसा है तो बोलेंगे डायरेक्ट डेवलपमेंट क्योंकि कोई लार्वा इन्वॉल्व नहीं हो रहा है, ठीक है। और एनसीईआरटी की भाषा में विविपेरस बोल देना अगर पूछ लेते हैं कि पैरिटी क्या है, ठीक है। नेक्स्ट आता है कि गोनाड्स के रिस्पेक्ट में, typically they have typically paired gonads and gonoduct which open to the cloaca, मतलब कि इनके पास में कॉमन यूरिनोजेनाइटल ओपनिंग है, इनके पास में एनस अलग नहीं है, इनके पास में कॉमन यूरिनोजेनाइटल ओपनिंग है, ठीक है, common urinogenital and common urinogenital and faecal, एक मिनट रुको, सबको कॉमन करना पड़ेगा ना हमें, एक सेकेंड ना, कॉमन फीको यूरिनोजेनाइटल ओपनिंग तीनों कॉमन है, ठीक है, okay, so we will write it again, common faeces मतलब कि जो फीकल मैटर है, जो वेस्ट मटेरियल जो कि डाइजेस्ट नहीं हुआ वो बाहर जिस रूट से आ रहा है, तो हम बोल रहे हैं कॉमन फीको, ठीक है। यूरिन भी बाहर उसी रूट से आ रहा है, ठीक है, और जेनाइटल ओपनिंग भी वही है, मतलब कि गैमीट भी अंदर उसी रूट से जा रहा है, तो हम बोल देंगे कॉमन फीको यूरिनोजेनाइटल ओपनिंग इनके पास में प्रेजेंट होती है, ठीक है, ओके। इसी को हम लोग क्लोइका बोलते हैं, सिंपल बात है। जब कॉमन ओपनिंग होती है तो क्या वर्ड इस्तेमाल करते हैं हमेशा, क्लोइकल अपर्चर, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, ये कॉन्ड्रिक्थीज के मेंबर्स अधिकतर बहुत बड़े बड़े फिशेस होते हैं, शार्क हो गए इसके अंदर, इनका वेट भी काफी ज्यादा होता है, जिसके अंदर जो वेट सबसे मैसिव गया है अभी तक वो है 21 टन के आसपास का वजन एक शार्क का, ठीक है। तो इसीलिए हम बोल देंगे कि मैसिव वेट बहुत भारी होते हैं शार्क्स, ओके जनरली। अच्छा, हमने अभी शार्क के अंदर जो स्केल्स देखे ना उसका एक फोटोग्राफ और है, देख लो, तो ये वाला हो जाएगा कार्टिलेजिनस फिशेस के अंदर, है ना, ठीक है। हम जब बोनी फिशेस के अंदर देखेंगे ना तो हमें देखेंगे बोनी फिशेस के अंदर या तो स्केल्स हो सकते हैं टीनॉइड टाइप के, जो कि ये वाला दिख रहा है, ठीक है, टीनॉइड टाइप के, या तो हो सकते हैं साइक्लॉइड टाइप के, जो कि ये वाला दिख रहा है गोल गोल से, ठीक है, और या हो सकते हैं गेनॉइड टाइप के, ठीक है। एक्चुअल में टीनॉइड टाइप के स्केल्स में कोई डिफरेंस नहीं है, सिर्फ ऐसे करना कि गोल बनाना है, यहाँ पर थोड़े से स्पाइंस बना देना, टीना मतलब कि स्पाइनी, ठीक है, कोम लाइक, और इस प्रकार से, कुछ ऐसा, ठीक है। साइक्लॉइड वाले में सिंपल गोल बनाने हैं, ओके। और गैनॉइड वाले के अंदर क्या हो जाएगा कि उसका शेप डिफरेंट हो जाएगा, वो सर्कुलर नहीं है, बाकी स्केल्स ऐसी हैं रिंग वाले, ठीक है। ऐसा बोलते हैं ना कि पेड़ का जब पेड़ को काटते हैं तो जितनी रिंग्स दिखती हैं उतना पुराना पेड़ है ना, वैसे ही जब मछलियों की बॉडी के ऊपर स्केल्स की बात करते हैं तो जितनी रिंग्स हैं स्केल के अंदर उतनी पुरानी फिश, मतलब कि उसकी उम्र ज्यादा है, ठीक है। तो ये रिंग्स को काउंट करते हैं। Rings are actually going to be, we can say the prediction for that what is the age of this particular fish, ठीक है, assumption we can say. Okay, so this is done. Okay, so this is point is done. अच्छा, अब हम लोगों को ये समझ आ गया पूरा केस। एग्जाम्पल्स देख लो अब लोग, आप लोग एक बार फटाफट से, ठीक है। यहाँ पर फर्स्ट एग्जाम्पल देखते हैं, काइमेरा। काइमेरा वो फिश है जिसको हम लोग कनेक्टिंग लिंक मानते हैं, किस किस के बीच में, ऑस्टिक्थीज और कॉन्ड्रिक्थीज के बीच में। मतलब कि ये वाले फिश के पास में कुछ एक कैरेक्टरिस्टिक्स cartilagenous fishes जैसे हैं और कुछ एक कैरेक्टरिस्टिक्स बोनी फिशेस जैसे हैं, ठीक है। लेकिन क्योंकि इसके पास में कार्टिलेज का बना हुआ एंडोस्केलेटन है, इसीलिए हम लोग इसको बोल देते हैं कार्टिलेजिनस फिश के अंदर एग्जाम्पल काइमेरा, जिसके पास कुछ एक कैरेक्टर बोनी फिश जैसे हैं। बोनी फिश जैसा क्या है इसके पास, गिल कवर, ठीक है। बाकी गिल कवर हमें किसी भी और कार्टिलेजिनस फिश में देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है। So this is the point we need to understand. Okay, now see Scoliodon, इसको बोलते हैं डॉग फिश। क्या बोलते हैं, डॉग फिश, ठीक है। यही शार्क है जनरल, ठीक है। फिर हम लोग बोलते हैं जाइगेना, इसको बोलते हैं हैमर हेड फिश। इसका हेड कैसा है, हैमर की तरह, हैमर हेड फिश, ठीक है। फिर आती है प्रिस्टस। प्रिस्टस को बोलते हैं सॉ फिश। इसका मुंह देखो आप लोग ध्यान से, तो ये ऐसा है कि कांटेदार मुंह है इसका, और ये स्नाउट किसी के अंदर भी अगर घुस जाए गलती से तो वो सारी फिशेस मर जाएंगी वहां पर, और इस हिसाब से इसके लिए खाना पकड़ना बहुत आसान होता है। टॉरपेडो फिश जैसी फिश है, ये होती है बेसिकली एक प्रकार की, हम बोल सकते हैं इलेक्ट्रिक करंट प्रोड्यूस करने वाले फिश। इसके पास में देखो यहाँ पर एक पर्टिकुलर पैच ऑफ मसल्स दिख रहा है हम लोगों को। ये मॉडिफाइड मसल्स जो हैं इस पर्टिकुलर फिश के पास में, ये इलेक्ट्रिक ऑर्गन्स होती हैं, ये करंट के झटके देती है, ठीक है, और ऑर्गेनिजम्स को डराती है, और उसी तरीके से ये प्रिडेट भी करती है, मतलब कि शिकार भी करती है, ठीक है। तो टॉरपेडो को बोलते हैं इलेक्ट्रिक रे। अच्छा, और एक और दिख रही है हम लोगों को, ये सांप की तरह दिख रही है पर सांप नहीं है, पर इसका काम सांप जैसे ही है। ट्राइगॉन जो फिश होती है ये होती है जहरीली फिश, इसको हम लोग बोलते हैं पॉइजन स्टिंगरे, या सिर्फ स्टिंगरे लिख देती हूँ, स्टिंगरे, जहरीली फिश, ठीक है। तो ये सब हमारे पास एग्जाम्पल्स हुए। क्या क्या हमने देखे, काइमेरा, काइमेरा को हम लोग और क्या बोलते हैं बता दो, नाम बताती हूँ उसका, इसके बहुत सारे नाम है। इसका नाम है घोस्ट फिश, डरावनी दिखती है इसलिए।
ठीक है, इसी को बोलते हैं रैबिट फिश, ठीक है, chimera, ghost fish, rabbit fish. इसका एक और नाम याद आ गया, बताना तो नहीं चाह रही थी क्योंकि वो बहुत टफ लगता है बच्चों को कि इतने क्यों बता रहे हो, पर याद आ गया, कोई बात नहीं, बता देती हूँ। किंग ऑफ हेरिंग्स, ठीक है, किंग ऑफ हेरिंग्स भी बोलते हैं इसको। चलो ओके, ये हो गया काइमेरा, ये हो गया कनेक्टिंग लिंक वाला, ठीक है। फिर आता है हमारे पास में स्कोलियोडॉन, जिसको हम लोग बोलते हैं डॉग फिश, ठीक है। अच्छा, और क्या आ गया हमारे पास में, हैमर हेड फिश का एग्जाम्पल हालांकि आता नहीं है, फिर भी तुम लोग याद रखना, जाइगेना को हैमर हेड बोलते हैं। मेन मेन लिखवा रही हूँ, ठीक है। प्रिस्टिस, प्रिस्टिस को बोलते हैं सॉ फिश, बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है ये तो, ठीक है। फिर आता है टॉर्पेडो, टॉर्पेडो को बोलते हैं इलेक्ट्रिक रे, ठीक है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है। करंट मारने वाली मछली कौन सी है, टॉर्पेडो, ठीक है। फिर आता है ट्राइगॉन, और एक सेकेंड, हाँ, ट्राइगॉन की बात करें तो ट्राइगॉन जो हो जाता है इसको हम लोग बोलते हैं स्टिंग रे, स्टिंग रे, ठीक है। So this is done about the cartilaginous fishes. Now let us start with the bony fishes या ऑस्टिक्थीज। जो जब हम लोग ऑस्टिक्थीज पढ़ना स्टार्ट करते हैं ना बच्चे लोग, तो हमारे लिए अभी बहुत इजी हो गया गेम, क्योंकि हमने कार्टिलेजिनस फिशेस में काफी सारे टर्म्स देख लिए जो कि बोनी फिशेस में सिर्फ रिपीट होंगे कि या वो तो एब्सेंट होंगे या वो प्रेजेंट होंगे एक्स्ट्रा, ठीक है, तो ज्यादा डिफरेंस नहीं है। पहला बात करते हैं जब इनकी बॉडी किस प्रकार की है, तो बोनी फिशेस की बॉडी कंपेरेटिवली मोर राउंड होती है, ठीक है। जैसे कि अगर हम बात करते हैं कार्टिलेजिनस फिशेस की बॉडी की, तो उनकी बॉडी सिलेंड्रिकल से होती है, यहाँ पर इनकी बॉडी राउंड होती है और tapering on both the ends, मतलब कि फ्यूजी फॉर्म कुछ इस प्रकार से, ठीक है, कुछ ऐसी बॉडी इनकी होती है। ये हो जाएंगे हमारी ऑस्टिक्थीज, इनका first point body form. Second बात अगर हम करें तो इनके पास में भी पेयर्ड फिन्स प्रेजेंट होंगे डेफिनेटली, जो कि प्रेजेंट होते हैं पेक्टोरल फिन और pelvic fin, one one pair. लेकिन कुछ एक ऐसे फिन्स भी हमें इनकी बॉडी में देखने को मिलेंगे जो कि होंगे अनपेयर्ड फिन्स, जिनके अंदर हम एग्जांपल्स देखेंगे डोर्सल फिन और एनाल फिन का, ठीक है। तो यहां देखो ये वाला फोटोग्राफ, ठीक है, इस वाले फोटोग्राफ को हम अगर ध्यान से देखते हैं तो this is going to be the dorsal fin over here which is going to be unpaired one, and the anal fin over here which is going to be the unpaired one, ठीक है, ये पेयर्ड नहीं है, ये unpaired single single fin present होगा, मतलब कि दो फिन्स हैं अगर ऐसे तो वो पेयर्ड हो गए, और अगर एक सिंगल है तो वो अनपेयर्ड हो गया, ठीक। तो इस प्रकार से अनपेयर्ड फिन भी इनके पास में प्रेजेंट होंगे, ठीक है। कॉर्डल फिन इनके पास में भी होता है, ठीक है, उसके बारे में भी हम लोग फिन की बात कर रहे हैं क्योंकि, तो इसलिए हम लोग कॉर्डल फिन की बात भी कर लेते हैं। कॉर्डल फिन इनके पास में हेटेरोसर्कल नहीं परंतु वो होमोसर्कल होता है। अगर यही फिन शार्क का होता तो शायद ये कुछ ऐसा सा होता, ठीक है, लेकिन अगर ये फिन शार्क का नहीं है तो हम क्या देखते हैं, दोनों ही लोब्स काफी बराबर बराबर इक्वल टाइप के नजर आ रहे हैं, और इसलिए हम बोलेंगे होमोसर्कल। अपर लोब और लोअर लोब इस फिन के almost equal shape and size के हैं।
ठीक है, तो हमारा ये फिफ्थ पॉइंट कवर हो गया यहाँ पर, क्योंकि हमने फिन्स पढ़ रहे थे इसलिए मैंने फिन वाला ही पॉइंट एक और यहाँ पर आपको कवर कर दिया। ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं सिंपल सा पॉइंट जो कि इनका नाम है ऑस्टिक्थीज, मतलब कि इनका एंडोस्केलेटन बना हुआ होगा बोन्स से। ऑन दी अदर हैंड हमारे कार्टिलेजिनस फिशेस का एंडोस्केलेटन बना हुआ था कार्टिलेजेस से। ठीक है, तो इनका एंडोस्केलेटन हो गया बोनी इन नेचर, ऑस्टिक्थीज। ठीक है, ये कहाँ पाई जाती हैं? तो क्योंकि मैंने आप लोग को एग्जाम्पल में एक्वेरियम के फिशेस बताई थी और हमें पता है कि एक्वेरियम के अंदर पानी तो हम लोग फ्रेश वाटर ही भरते हैं। ठीक है, तो ऑस्टिक्थीज जो होती हैं वो मेराइन भी हो सकती हैं और फ्रेश वाटर फॉर्म्स भी हो सकते हैं। इनफैक्ट इसमें कुछ ऐसी फिशेस भी आएंगी जो कि एस्चुराइन मतलब कि कीचड़ में भी रह सकती हैं, दलदल में भी रह सकती हैं। ठीक है, तो बोनी फिशेस कार्टिलेजिनस फिशेस की तरह सिर्फ मेराइन वाटर में नहीं रहते, ये और भी बाकी पानी के सोर्सेज में पाए जा सकते हैं। ठीक है, so they are present in marine और फ्रेश वाटर और एस्चुराइन्स। ठीक है, एस्चुराइन्स मतलब कि कीचड़ जैसा जो मिक्स्ड हो गया। ठीक है, तो ये समझ में आ गया। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग गिल्स की बात। तब मैंने कार्टिलेजिनस फिशेस जब पढ़ाया तो मैंने कहा five to seven pair gills without any gill cover था, लेकिन यहाँ देखो आप लोगों को ये जो हमने साइड में यहाँ पर एनिमेशन लिया हुआ है, देखो आप लोगों को गिल्स बाहर नजर नहीं आ रहे हैं, आप लोगों को इनफैक्ट एक कवर नजर आ रहा है जो कि ऐसे ओपन और क्लोज हो रहा है, ओपन और क्लोज हो रहा है। ये कवर क्या है? ये है ओपरक्यूलम, और ओपरक्यूलम के बीनीथ प्रेजेंट होते हैं गिल्स। एक तरफ चार और दूसरी तरफ भी चार, मतलब कि हेड के इस तरफ चार है मानो तो हेड के इस तरफ भी चार है। इनके पास में फोर पेयर गिल्स ही होते हैं, फिक्स नंबर। ठीक है, पांच से सात अलग अलग नहीं, रेंज नहीं, पूरा fix number four pair gills present होंगे तो ये बोनी फिश है, हंड्रेड एंड वन परसेंट आप लोग इसको मान के चलिए। ठीक, तो यहाँ पर हमारे पास, पास में एक और पॉइंट हुआ कि फोर पेयर गिल्स प्रेजेंट है जो कि गिल कवर्स या ओपरक्यूलम जो कि लिड लाइक स्ट्रक्चर है उससे कवर्ड है। कैसे ब्रीथ करती हैं पता है? फिशेस जो है पानी लेती हैं माउथ के थ्रू। ठीक है, वो पानी जो है माउथ के थ्रू जो है इनके पूरे गिल अपैरेटस में जाता है, वहां पर फ्लो होता है, वहां पर बहुत सारे ब्लड वेसल्स रिच एरिया होते हैं, वॉस्कुलर एरिया होते हैं प्लेट्स के फॉर्म में, और उस वॉस्कुलर एरिया को ये पानी वॉश कर देता है, और वॉश करने के बाद ये पानी जो है बाहर निकलता है। जब ये बाहर निकलता है तो गिल के स्लिट्स से बाहर निकलता है, जो अपर्चर है उससे बाहर निकलता है, और इसीलिए ओपरक्यूलम ऐसे हटता है। आया समझ में? पानी लिया, पानी का अंदर जो भी प्रोसेसिंग हुआ, ऑक्सीजन ले ली, सीओ टू दे दी, पानी वापस बाहर निकला। ठीक है, समझ में आया? तो जब गिल का ऐसे ओपरक्यूलम कवर जब मूव हो रहा होता है तब एक्चुअल में क्या हो रहा होता है? तो एक्चुअल में पानी बाहर आ रहा होता है इनके आ, वो पोर्शन जो है गिल स्लिट्स उससे, जो कि इन्होंने ऑक्सीजन ले ली है और सीओ टू रिच पानी है। कोई अगर आपसे ऐसा क्वेश्चन पूछ ले, हालांकि पूछेगा नहीं, लेकिन तभी भी पूछ ले कि ओपरक्यूलम के साइड से जो पानी बाहर आ रहा है वो सीओ टू रिच है, ठीक है, या ओ टू रिच है, तो हम हमेशा बोलेंगे it is definitely going to be CO two rich. ठीक है, क्योंकि वो मतलब बोलेंगे एक्सहेल्ड एयर को कैरी कर रहा है पानी, ठीक है। आ रही बात समझ में कि नहीं आ रही? तो ये वाला पॉइंट भी तुम्हारा क्लियर हो गया एकदम ओपरकुलम वाला। नेक्स्ट है कि ये मछलियां कंटिन्यूअसली नहीं तैरना पड़ता क्योंकि इनके पास में स्विम ब्लैडर प्रेजेंट है और स्विम ब्लैडर इनको बायोएंसी प्रोवाइड करता है, ठीक है, बायोएंसी प्रोवाइड करता है, इनको एक बायोएंट फोर्स प्रोवाइड करता है जिसके कारण से इनको कंटिन्यूअसली तैरना नहीं पड़ता। ये स्विम ब्लैडर है, देख लो इस प्रकार का, ठीक है। तो ये कम हमेशा हवा से भरा हुआ रहता है, this is air bladder, air filled, ठीक है। अच्छा है ये ऑर्गन क्योंकि ये इनको आ, मतलब पानी में रुकने की पॉसिबिलिटी प्रोवाइड करता है, कंटिन्यूअसली तैरने की जरूरत नहीं पड़ती इन मछलियों को, ठीक है। तो ये हुआ ऑस्टिक्थीज का कैरेक्टर, बोनी फिशेस के पास ही होगा ये, कार्टिलेजिनस फिशेस के पास में ये नहीं होगा, ठीक है। फिर स्केल्स की बात करें तो स्केल्स तो मैंने आप लोग को पहले ही बता दिए थे, इनके इनके स्केल्स थे सर्कुलर, ठीक है, जिसको हम साइक्लॉइड बोलते हैं, या तो धार वाले टीनॉइड बोलते हैं, या तो फिर हमने कहा था कि रेक्टेंगुलर टाइप के शेप के हो सकते हैं, ठीक है। तो वो हो जाएंगे आपके पास में गेनॉइड स्केल्स। तो इनके पास में प्लेकॉइड स्केल्स नहीं है, इनके पास में साइक्लॉइड, टीनॉइड या गेनॉइड स्केल्स प्रेजेंट होंगे, साइक्लॉइड, टीनॉइड या गेनॉइड स्केल्स प्रेजेंट होंगे, ठीक है, ओके। माउथ कैसे होता है? माउथ वेंट्रल माउथ था कार्टिलेजिनस फिशेस का, लेकिन इनका माउथ नीचे थोड़े ना, इनका माउथ तो बिल्कुल कॉर्नर पे है, देखो ध्यान से, बिल्कुल कॉर्नर पे, ठीक है, नीचे थोड़े ना बना हुआ है, इसीलिए क्या बोल देंगे हम, हम बोल देंगे इनका माउथ है टर्मिनल माउथ, ठीक है, कॉर्नर पे बना हुआ, they possess a terminal mouth, ठीक है, located at the anterior tip of the body, एकदम कॉर्नर पे बना हुआ है, ठीक है। Lateral line sense system present होता है इनके पास में, जैसे कि इलेक्ट्रो रिसेप्टर्स की प्रेजेंस शार्क में थी, इनके पास में भी वाटर करंट को सेंस करने की क्षमता है क्योंकि ये फास्ट स्विमर्स होते हैं, ये एक्टिव स्विमर्स होते हैं, और जब ये मूव कर रहे हैं या ये टर्न कर रहे हैं तो क्या वो प्रेशर झेल पाएगी इनकी बॉडी, एकदम से पानी में टर्न लेना, ठीक है, तो क्या ये प्रेशर इनकी बॉडी झेल पाएगी, इसीलिए इनको जो है आ, मतलब बोलो कि एक तरीके से प्रेशर सेंसिंग रिसेप्टर्स प्राप्त हुए हैं, उनको हम लोग बोलते हैं न्यूरोमास्ट सेल्स। क्या बोलते हैं? न्यूरोमास्ट सेल्स, ठीक है। तो ये लेटरल लाइन सेंस सिस्टम में होता क्या है, पानी इस पर टकराएगा, देखो ये पूरी लेटरल दिख रही है, बॉडी के साइड में लाइन जा रही है, ठीक है, उसमें न्यूरोमास्ट सेल्स प्रेजेंट है। ये पानी यहाँ टकराएगा, पानी जैसे जैसे टकराएगा ना यहाँ पर, तब इसके अंदर लोकेटेड ये न्यूरोमास्ट सेल्स के जो नर्व एंडिंग्स है ना, ये सेंस कर लेंगे उसको, वाटर के डिस्प्लेसमेंट को सेंस कर लेंगी और प्रेशर कितना है उसको भी सेंस कर लेंगी और इनको बताएंगी कि आपको कब टर्न लेना सही है, है ना, अदरवाइज मालूम पड़ा ये एकदम मुड़ गई और झटका लग गया पानी का बहुत जोर से, ठीक है। तो इसीलिए प्रेशर सेंसिंग एबिलिटी होती है ऑस्टिक्थीज के पास में, बोनी फिशेस के पास में, ठीक है। तो यहाँ देखो, they have well developed lateral line sense system which runs through the body and consists of a series of sensory organs called as neuromast cells, ठीक है।
which helps them to sense water pressure as well as vibrations. ठीक है, अब मानो कि बड़ी सी शार्क आ रही है छोटी ऑस्टिक्थीज के पास में, और ऑस्टिक्थीज की क्या कैपेबिलिटी नहीं है कि वो भाग जाए? बिल्कुल है। एक किलोमीटर के दायरे में आने वाले वाइब्रेशंस को सेंस कर लेती हैं ये, और पानी के अंदर एक किलोमीटर के दायरे में आने वाले कोई ना कोई प्रेडेटर को भी सेंस कर लेती हैं ये, ताकि इनका छुपना आसान हो सके, ये जल्दी से भाग जाए उस जगह से। ठीक है, तो ये न्यूरोमास सेल्स ही उनको वो प्रोवाइड करते हैं ability to sense the pressure as well as vibration in the water. ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट is कि क्या इनके पास में भी क्लोएका होता है? नहीं, इनके पास में डिस्टिंक्ट एनस होता है, मतलब कि mouth, anus, no cloaca, no common urinogenital opening. They do not have any copulatory organ as well. इसका मतलब कि जब ये गैमीट बनाएंगे तो मेल फिश और फीमेल फिश ने गैमीट बना के पानी में रिलीज कर दिया और पानी में वो फर्टिलाइज हो जाएंगे और जाइगोट बन जाएगा। ठीक है, और पानी के अंदर ही नए फिशेस जो हैं बन जाएंगे, ओवीपेरस हो गए, मतलब एक तरीके से एग ले करते हैं ये। ठीक है, फर्टिलाइजेशन एक्सटर्नल एंड ओवीपेरस। ठीक है, तो यहाँ ध्यान रखना है हम लोगों को, फर्टिलाइजेशन एक्सटर्नल एंड ओवीपेरस। ठीक है, और लार्वल स्टेज किसी भी मछली में नहीं होती, इसलिए हम लोग हमेशा डायरेक्ट डेवलपमेंट की ही बात करते हैं फिशेस में। ठीक है, so this is all, this is complete. ठीक है, now one thing which is common between both kind of fishes is the two chambered heart. ठीक है, दो चेम्बर का जो हार्ट है वो उसकी वो तो कॉमन हो गया ना, फिशेस का कैरेक्टर होता है टू चेम्बर्ड हार्ट। ठीक है, इस टू चेम्बर्ड हार्ट में होता है one atria and one ventricle. ठीक है, अब ये मैंने एक एनिमेशन फॉर्म इसलिए लिया ताकि आप लोगों को मैं क्लियर करवा पाऊं कि किस प्रकार से हार्ट का फंक्शनिंग है। देखो, तो बॉडी से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड लेकर आ रहा है एट्रियम के पास में। ठीक है, बॉडी से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कहाँ आ रहा है? एट्रियम के पास में। एट्रियम उसी डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को कहाँ भेज रहा है? वेंट्रिकल के पास में। वेंट्रिकल्स के थ्रू वो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड कहाँ जा रहा है? गिल्स के पास में। मतलब कि अब गिल्स से इनको ऑक्सीजन मिलेगी, तो अब जो यहां गिल्स के बाद में जो ब्लड वेसल सप्लाई निकला है वो कैसा हो गया? ऑक्सीजनेटेड। इसीलिए क्या मैं ये वाले पॉइंट्स बोल सकती हूं that heart से, हार्ट में आने वाला ब्लड हो जाएगा venous blood we can say, या हम ज्यादा बेटर बोले deoxygenated blood supply. Deoxygenated blood supply is present in atrium as well as ventricle, दोनों में ही प्रेजेंट है। ठीक है, फिर यहां जाके हम बोलेंगे गिल अपैरेटस के पास वो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड सप्लाई पहुंचा और अब वो कैसा हो गया? ऑक्सीजनेटेड ब्लड सप्लाई। तो हम ये बोल सकते हैं क्या कि गिल्स से बाहर जाने वाला ब्लड वेसल जो होगा वही ऑक्सीजनेटेड है और वही बॉडी के टिश्यूज को ब्लड सप्लाई करेगा। टिश्यूज से में ब्लड सप्लाई हुआ, सॉरी टिश्यूज में ऑक्सीजन सप्लाई हुआ और टिश्यूज से CO2 collect करके फिर से हार्ट के पास आने वाले ब्लड सप्लाई के थ्रू हार्ट में पहुंचा दिया जाएगा। बेसिक बात क्या हुई? बेसिक बात हुई यहाँ पर सिंगल सर्कुलेशन ऑफ ब्लड हो रहा है, कोई डबल पाथवे नहीं है, लंग्स थोड़ी ना इनके पास में क्योंकि, ठीक है। तो सिंगल सर्कुलेशन ऑफ ब्लड हुआ, मैं कैसे हुआ बता देती हूँ। मैं यहाँ पर आपको एक फटाफट से डायग्राम बना के बता रही हूँ। अच्छा, एक बात आपने नोटिस करी कि नहीं, पहले ये बताओ, मैं हटा रही हूँ उसको, ठीक है। पहले मुझे बताओ एक बात नोटिस करी कि नहीं कि इनका हार्ट किस तरफ बनाया? <clears throat> क्या इनका हार्ट कॉकरोच जैसे लोकेशन पे बनाया? नहीं, ये बॉडी का डॉर्सल साइड है, ठीक है, और ये बॉडी का वेंट्रल साइड है। तो हार्ट कैसे बनाया? हार्ट बनाया किधर? वेंट्रल। आ रही है बात समझ में? तो मतलब कि कॉर्डेट्स के पास में हार्ट कैसा होता है हमेशा? It is always going to be a ventral heart, ventral side पे होता है हार्ट बॉडी के, ना कि डॉर्सल साइड पे, ठीक है। चलो अब देखते हैं यहाँ पर मैं क्या बना रही थी आप लोगों के लिए, एक पूरा फ्लो चार्ट। देखो तो मैंने यहाँ पर बना दिया हार्ट, ठीक है, टू चेम्बर्ड है जो कि हम लोग को मालूम है, टू चेम्बर्ड, ठीक है, ओके, साई, अ, मतलब कि एक सेकेंड है ना, एट्रियम और वेंट्रिकल। अच्छा अब देखो हार्ट है, हार्ट से जो ब्लड आ रहा है वो कैसा हो गया? वो हो गया डीऑक्सीजनेटेड ब्लड। कैसा हो गया वो? डीऑक्सीजनेटेड ब्लड, ठीक है। ये किधर गया? गिल्स के पास। अब ये कैसा हो गया? ऑक्सीजनेटेड ब्लड, ठीक है। ये किधर जाएगा? टिश्यूज के पास, ठीक है। क्या लिबरेट हो गया टिश्यूज के पास? ऑक्सीजन। टिश्यूज ने क्या रिलीज कर दिया? CO2। ये वाला ब्लड कहाँ जाएगा? हार्ट के पास। फिर से कैसा आ रहा है? डीऑक्सीजनेटेड ब्लड। समझ गए? इस प्रकार से एक ही सर्कुलेशन पाथवे में ब्लड घूमे जा रहा है कंटिन्यूसली, लंग्स वगैरह स्ट्रक्चर्स की मौजूदगी नहीं देखने को मिल रही है, हम बोलेंगे सिंगल सर्कुलेशन हो रहा है यहाँ पर ब्लड का, ठीक है। So this is the point which is common for all the fishes. Two chambered heart is present in osteichthyes as well as bony fishes और, uh, cartilaginous fishes as well as chondrichthyes, ठीक है। मतलब कि इंटरचेंजेबल टर्म्स हैं, है ना, समझ ही गए होगे तुम लोग क्या बोल रहा हूँ मैं। <coughs> चलो हो गया। बोनी फिशेस के एग्जाम्पल देख लो थोड़े बहुत। एक हो जाता है लेबियो रोहिटा, ठीक है, रोहू मछली जिसको बोलते हैं, हिपोकैम्पस जिसको सी हॉर्स बोलते हैं, एक्सोसिटस जिसको फ्लाइंग फिश बोलते हैं। ये बेसिकली क्लाइंबिंग होती है, एक प्रकार से बोल सकते हैं कि अपन छः, अ, मीटर दूर का जंप ले सकती है आसमान में और फिर नीचे आ सकती है पानी में, ठीक है। एनाबस जिसको हम लोग क्लाइंबिंग पर्च भी बोलते हैं, ठीक है। तो ये हो गई जो कुछ एक ऑस्टिक्थीज, मतलब, मतलब कि हमारी बोनी फिशेज हैं। मैं एक काम करती हूँ, मैं क्विक रिविजन आप लोगों को डायग्राम के फॉर्म में कराती हूँ, है ना। ये मैंने जो एक्चुअल में कैसे दिखती हैं इसलिए मैंने ये वाला फोटो लिया। ये कटला कटला है, ये रोहू मछली है और ये मृगल है, ठीक है। ये सारी के सारी फिशेज जो हैं ये बोनी फिशेज हैं, है ना, बोनी फिशेज हैं।
ठीक है, दिस इज डन। अब देखते हैं डिफरेंस पॉइंट्स। अब मैंने कुछ एक डिफरेंस पॉइंट्स बनाए, but I want everyone to make the difference points जितने भी मैंने पढ़ा है उन सबसे। कैसे बनाएंगे ये बताती हूँ। देखो तो कॉमन नेम पहले जाते हैं। कॉन्ड्रिक्थीज को क्या बोलते हैं? Cartilaginous फिशेस। ऑस्टिक्थीज को क्या बोलते हैं? Bony fishes. हैबिटेट की बात करें तो कॉन्ड्रिक्थीज सिर्फ मराइन वाटर में, ऑस्टिक्थीज मराइन वाटर में भी, फ्रेश वाटर में भी। एंडोस्केलेटन की बात करें तो कॉन्ड्रिक्थीज के पास में कार्टिलेज का बना हुआ एंडोस्केलेटन और ऑस्टिक्थीज के पास में बोन का बना हुआ एंडोस्केलेटन। ठीक है, स्केल्स की बात करें तो कार्टिलेजिनस फिशेस के पास में हो जाएंगे प्लेकॉइड स्केल्स और बोनी फिशेस के पास में हो जाएंगे cycloid scales, ctenoid scales, ganoid scales, बहुत सारे। फिश की साइज की बात करें तो जनरली बड़ी बड़ी फिशेस शार्क वगैरह जो है वो कॉन्ड्रिक्थीज में आती हैं और जनरली छो-, छोटी या मीडियम साइज के जो फिशेस होती हैं वो आती हैं हमारी बोनी फिशेस ऑस्टिक्थीज में। अब मैं ये चाहती हूँ कि इस टेबल को एक्सटेंड आप लोग भी करो, जैसे कि मैंने यहाँ पर कैरेक्टरिस्टिक्स या की फीचर्स लिखे ना, तो ये वन हो गया, टू हो गया, थ्री हो गया, फोर हो गया और फाइव हो गया। ठीक है, अब इन सिक्स में आप लोग ऐसे लिख सकते हो क्या, एयर ब्लैडर। ठीक है, तो आप फटाफट बता दो कि किधर प्रेजेंट होगा कि नहीं। तो आप बोलोगे कॉन्ड्रिक्थीज जो मैं यहाँ से ही लिख देती हूँ, यहाँ पर बोनी फिशेस के लिए ओ लिख देती हूँ। ठीक है, चलो मुझे बताओ एयर ब्लैडर कॉन्ड्रिक्थीज में कैसा हो जाएगा? एब्सेंट, और ऑस्टिक्थीज में प्रेजेंट। ठीक है, मैंने अगर पूछा सेवेंथ वाला पॉइंट क्या लिखोगे? माउथ, तो आप कॉन्ड्रिक्थीज में क्या लिख सकते हो? वेंट्रल माउथ, और ऑस्टिक्थीज में क्या लिख सकते हो? Terminal mouth. आ रही बात समझ में? ऐसे करते हुए क्या है ना, हम अगर पूरा एक कंपैरेटिव बना दें जितना भी मैंने पढ़ाया उसका, तो आप लोगों का एक क्विक रिविजन हो जाएगा इस पर्टिकुलर टॉपिक के प्रति। ठीक है, तो ये सबको समझ आ गया है शायद। अब हम आगे प्रोसीड करते हैं, हम कुछ एक एग्जाम्पल्स और अलग चीजें देखते हैं। एनसीईआरटी में हमारे ये फोटोग्राफ दिया हुआ है, इसको ध्यान देना है हमें हमेशा। ये स्कोलियोडॉन है हमारी डॉग फिश, ये प्रिस्टिस है सॉ फिश, ये हो गई हमारी कार्टिलेजिनस फिशेस। दो एग्जाम्पल दिए उन्होंने फोटो में। हिप्पोकैम्पस उन्होंने दिया हॉर्स जैसे दिखता है जो कि, ठीक है, हिप्पोकैम्पस को हम लोग बोलते हैं सी हॉर्स, है ना, और कैटला हमें मालूम है। ठीक है, चलो okay, so this is done. अब आते हैं कुछ एक इंपॉर्टेंट चीजें जो कि नोटिसेबल पॉइंट्स हो सकते हैं या हम बोले यूनिक, यूनिक बातें कुछ है। ठीक है, फैक्ट, फैक्ट्स की बात कर सकते हैं हम, है ना, या एक्स्ट्रा नॉलेज, है ना, जिसको जनरली कुछ एक लोग नॉलेज क्लाउड बोलते हैं। <clears throat> चलो अब देखते हैं एक्स्ट्रा नॉलेज में एक प्रोडक्ट होता है, इसको बोलते हैं शैग्रीन। ये शैग्रीन क्या होता है? तो जैसे कि गोट का लेदर होता है, है ना, वैसे ही शार्क की स्किन से भी लेदर प्रिपेयर किया जाता है और उस लेदर को बोलते हैं शैग्रीन। और ये शैग्रीन बहुत महंगा बिकता है, ठीक है। और ये शैग्रीन का इस्तेमाल एंटीक पीसेस बनाने में करते हैं, जैसे कि तलवार की म्यान जो होती है वो, ठीक है, या कुछ एक बॉक्सेस के डिजाइन देने के लिए। तो शैग्रीन एक बहुत ही महंगा बिकने वाला लेदर है और इसी कारण से शार्क का बहुत मतलब हाई स्केल के ऊपर और हम बोलेंगे एथिकल नहीं है जो कि, और इलीगल तरीके से शार्क की कई बार जो है आ, मतलब शिकार किए जाते हैं ताकि ये शैग्रीन बनाया जा सके उनके लेदर को इस्तेमाल करके, ठीक है। तो ये जो चीज़ है इसको अभी गवर्नमेंट ने बहुत बैन किया क्योंकि शार्क का नंबर टोटली बहुत रिड्यूस हो गया और इतने अच्छे ऑर्गेनिजम्स को हम इतनी आसानी से जो है एक्सटिंक्ट नहीं होने देना चाहेंगे डेफिनेटली। तो ये सब चीज़ें सिर्फ रॉयल है, किसी काम की नहीं है, ठीक है, सिर्फ दिखावा है। आइस एंड ग्लास की बात करते हैं। आइस एंड ग्लास क्या है? तो जैसे कि मैंने बोला एक तो शैग्रीन प्रोडक्ट देखा अपन ने, ठीक है, डिफरेंट प्रोडक्ट जो था वो लिख दूं यहाँ पर तुम लोगों के लिए, शार्क लेदर, ठीक है ना, याद रखना महंगा बिकता है वो वाला, है ना। अच्छा, अपने को नहीं खरीदना, ठीक है। आइस एंड ग्लास की बात करते हैं। आइस एंड ग्लास क्या होता है बेसिकली? आइस एंड ग्लास एक ऐसा प्रोडक्ट है जो कि जेलेटिनस है, जेली जैसा, ठीक है। तो एयर ब्लैडर जो होता है ना ऑस्टिक्थीज मेंबर्स में, फिशेस में, स्विम ब्लैडर या एयर ब्लैडर, उससे जेलेटिन प्रिपेयर करते हैं एक्सट्रैक्ट करके। उस पर्टिकुलर स्ट्रक्चर का जो कलर है वो ट्रांसपेरेंट सा होता है, ठीक है। तो उससे जेलेटिन जैसे प्रोडक्ट हम लोग एक्सट्रैक्ट करते हैं और उस प्रोडक्ट को बोलते हैं आइस एंड ग्लास, और इसको फिर पाउडर फॉर्म में कन्वर्ट कर देते हैं, ठीक है। ये जेलेटिन जो है जेलीज बनाने के लिए भी इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। और इसी जेलेटिन को हम लोग क्लैरिफिकेशन के लिए भी इस्तेमाल करते हैं, मतलब कि एक पूरा प्रॉपर कॉलम बना दिया, ठीक है। अब उससे वाइन या बियर पास करी तो वो वाइन या बियर जो है ना जब नीचे आ जाएगी तो बिल्कुल फिल्टर हो जाएगी। तो इंडस्ट्रियल स्केल के ऊपर आइस एंड ग्लास का इस प्रकार से क्लैरिफाइंग एजेंट की तरह भी इस्तेमाल होता है। तो ये भी एक नया पॉइंट आप लोगों के लिए, ठीक है। हिप्पोकैम्पस को मैंने यहाँ पर अलग से क्यों लिया, क्योंकि हिप्पोकैम्पस में एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है, वो होता है पेरेंटल केयर, ठीक है। तो यहाँ पर जो मेल मेंबर्स रहते हैं ना वो पेरेंटल केयर शो करते हैं, मतलब कि मेल सी हॉर्स या मेल हिप्पोकैम्पस जो है उसके पास में एक ब्रूड पाउच प्रेजेंट होता है, ठीक है। और इस ब्रूड पाउच के ब्रूड पाउच के अंदर वो है एग्स को कैरी करता है, ठीक है, एग्स को कैरी करता है जब तक वो हैच ना हो जाए, मतलब कि फादर केयर कर रहा है अपने आने वाले बेबीज की, ठीक है। तो ये एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। नेक्स्ट देख लो पफर फिश। ये फिश बड़ी शानदार है दिखने में, ठीक है। इसको मतलब ये इतनी जहरीली फिश है कि अगर बाय एनी चांस कांटेक्ट में भी आ गया कोई तो इसके स्टिंग्स के कारण जो इसके ऊपर पूरे आ, मतलब हम बोले स्टिंग्स निकले हुए हैं, ठीक है, उसके कारण से इंसान मर भी सकता है। तो पफर फिश को बोलते हैं जहरीली मछली है बहुत ज्यादा, ठीक है। तो it is the most poisonous fish, it is the most poisonous fish ever, ठीक है। Okay, so this is done. Next देखते हैं मोस्ट एडिबल फिश जो कि कंट्रीज में बहुत ज्यादा खाई जाती है वो होती है पॉम्फ्रे, ठीक है। तो पॉम्फ्रे का जब भी नाम आता है तो आपको बोलना है मोस्ट एडिबल फिश है ये। Okay, so this is all. Okay, next एक दो और चीजें देख लो। यहाँ पर एक फिश दी है मैंने, बहुत सुंदर है लेकिन अकेली है, इसको बोलते हैं बेटा। बेटा होती है फाइटिंग फिश, लड़ाकू मछली, ठीक है। अगर इसके साथ में कोई भी और मछली अपन ने रख दी एक्वेरियम के अंदर तो ये मछली उन सबको मार देगी, ठीक है। इसीलिए बेटा को जनरली किसी के साथ में नहीं रखा जाता। Betta is very aggressive fighting fish, ठीक है, वेरी एग्रेसिव है ना। और ये जो फिश दिख रही है हम लोगों को, इसको हम लोग बोलते हैं एंजल फिश, ठीक है, एंजल फिश, एंजल फिश जो होती है ये वेनेजुएला की नेटिव फिश है, वेनेजुएला की नेटिव फिश है। ये बहुत सुंदर होती है, इसके ऊपर कलरफुल धारियां प्रेजेंट होती हैं and this is a very beautiful one, ठीक है। So this is all about the fishes. इतना ही है फिशेस के बारे में। आप लोगों को कैसे पढ़ना है इतने सारे कैरेक्टरिस्टिक्स को, हमेशा कंपेरेटिव चार्ट बना के, जैसे कि मैंने ये वाला बनाया आप लोगों के लिए। अब मैंने पूरा पढ़ा दिया। I just want you all make chart in your copy, उसी प्रकार से कैरेक्टरिस्टिक्स को कंपेयर कर करके पढ़ो, it will become a very easy topic for you all, ठीक है। So bye everybody. Now in the next class we will start studying the amphibian portion and the reptiles, aves and mammals are left. That is it, ठीक है। Please do not forget to like, share and subscribe my channel. Thank you so much.